हेलो दोस्तों, इजी तू डिजाइन में आपका स्वागत है, आज हम सिखेंगे कि पॉइंट क्या होता है और इसका यूज कैसे करते हैं, तो चलिए सुरू करते हैं, उसके लिए हमें एक प्लेन सेलक्ट करना होगा, तो हम टॉप प्लेन सेलक्ट करेंगे, यहां पे पॉइं पॉइंट कमाड एक्टिव हो गया, अब आप जिस भी पॉइंट पे क्लिक करेंगे, वहां पे पॉइंट बन जाएगा, यह से देखिए, पॉइंट बन गया, पॉइंट बन गया, कमाड से बाहर जाना के लिए, राइट क्लिक करें, और सलक्ट पे क्लिक करें, अब इसका डामेंशन दीजिए तो इसमार्ट डामेंशन पर क्लिक करें 100 mm एंटर 90 mm एंटर यह पोईंट यह पोईंट और यह पोईंट का एंगल 120 डिग्री एंटर अब हम सिंपल सा एक रेक्टेंगल बनाएंगे पोईंट कमांड एक्टिव करें डामेंशन दीजिए 25 mm एंटर 60 mm एंटर 70 mm एंटर और इसका एंगल भी दे सकते हैं से इस पोईंट इस पोईंट और इस पोईंट का एंगल 46 एंटर एक सर्किल ट्रॉक करेंगे पोईंट कमांड एक्टिव करें और एंटर पोईंट इसका डामेंशन दीजिए 57 पोईंट यह पोईंट यह पोईंट और यह पोईंट का एंगल 84 डिग्री पोईंट का यूज हम पार्टिकुलर डिस्टेंस या लोकेशन स्पेसिफाइड करने के लिए यूज करते हैं जैसे देखिए इस लाइन का टोटल लेंथ है 103 एमेम बट हमें यहाँ पे दिखाना था कि यहाँ से 25 एमेम कितना होगा तो उसके लिए हम पोईंट का यूज करेंगे और फिर हम डिमेंशन दिखा सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही हमें बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है लाइक करें कॉमेंट करें और हमाने चैनल को सब्सक्राइब करें आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद